तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। जैसा कि मैं आप लोग को चैप्टर नंबर टू पढ़ा चुकी हूँ, ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं हम लोग। तो चैप्टर नंबर टू का आज के इस वीडियो में हम लोग टोटल सोल्यूशन करने वाले हैं, यानी कि Objective और Subjective क्वेश्चन करने वाले हैं, टोटल सोल्यूशन। ठीक है, चैप्टर नंबर टू का नाम याद रखिएगा, क्या है? Mitti Ka Tel। Mitti Ka Tel ये है आप लोगों का सबक नंबर दो, यानी कि लेसन टू, Mitti Ka Tel। ठीक है, इसके राइटर कौन है मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, वो है khawaza hasan nezami। चैप्टर पढ़े हैं तो हर एक चीज़ जानते होंगे, और इनफैक्ट जितना भी Objective और Subjective अभी आज के इस वीडियो में कराने वाली हूँ उन सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो। तो अगर नहीं पढ़े हैं तो इसका पहला वाला वीडियो यानी कि चैप्टर नंबर टू पढ़ाई हूँ उसको अच्छे से पढ़ लीजिए, और तब आप लोग जितना भी Objective क्वेश्चन मैं आप लोग को कराऊंगी या फिर Subjective हो क्वेश्चन आंसर, उसको आसानी से आप लोग खुद से आंसर दे पाएंगे। ठीक है, तो चलिए आई होप आप लोग पढ़े होंगे चैप्टर नंबर टू। आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। उसके साथ साथ वीडियो को शेयर कर देना है और लाइक भी कर देना है। चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Mitti Ka Tel नाम का जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर टू, इसके सारे Objective और Subjective क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेते हैं, यानी कि टोटल सोल्यूशन करते हैं। So without any delay let's go to start. हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन। देखिए चैप्टर नंबर टू का नाम लिखा हुआ है Mitti Ka Tel, राइटर है khawaza hasan nezami। स्टार्ट हो रहा है सबसे पहले Objective क्वेश्चन और उसका आंसर लिखा हुआ है यहाँ पर। देखिए मारूजी सवालात मा जवाबात, यानी कि मारूजी सवालात मतलब होता है Objective क्वेश्चन विथ आंसर्स, यानी कि जवाब के साथ। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर है कि आग, हवा, पानी और खाक में सबसे कमतर किसको समझा जाता है। ये सबसे पहला क्वेश्चन है। और अगर आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे, मैं आप लोगों को बताई हूँ कि आग, हवा, पानी और खाक में सबसे कमतर किसको समझा जाता है, और अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो आप लोगों को पता होगा। इन चारों में, इन चारों तत्वों में सबसे कमतर समझा जाता है खाक, यानी कि मिट्टी को, यानी कि option number D is the right answer. I hope आप लोग डी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। Next question on the screen है, दूसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर कि मिट्टी के साथ दुनिया क्या सलूक करती है, बताइए। ऑप्शन ए में है सर पर चढ़ाती है, बी में है बिस्तर पर बिछाती है, सी में है पाँव से रौंदती है और डी में है पॉकेट में रखती है। इसमें अलिफ बे जीम और दाल करके दिया है, लेकिन आप इसको ए बी सी डी करके समझे। तो देखिए यहाँ पर मिट्टी के साथ दुनिया क्या सलूक करती है, दुनिया के जितने भी लोग हैं कैसा सलूक करते हैं, तो पाँव से रौंदते हैं, यानी कि पाँव से रौंद दी जाती है मिट्टी। Option number C is the right answer, जवाब में यहाँ पर लिखा हुआ भी है। तीसरा क्वेश्चन, चंबेली और मोतिया के तेल से भी कौन तेल अहम है, बताइए। तो चंबेली और मोतिया के तेल से भी अहम तेल Mitti Ka Tel है। ये भी मैं आप लोगों को, देखिए चैप्टर पढ़े तो हर एक चीज़ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और खुद से आप लोग आंसर दे पा रहे होंगे, आई होप।
बिल्कुल आप लोग एकदम सही सही आंसर दे पा रहे होंगे। इसीलिए मैं आप लोग को बोल रही हूँ, अगर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, तब आप लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे ना तो एकदम मज़ा आ जाएगा आप लोग को क्वेश्चन आंसर करने में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सवाल नंबर चार कि किस तेल को देखकर लोग नाक भू नाक भौ सॉरी किस तेल को देखकर लोग नाक भौ चढ़ा लेते हैं? तो वो है Mitti Ka Tel. Mitti Ka Tel का खुशबू नहीं बल्कि बदबू होता है, और यहाँ तक कि कुछ लोगों को Mitti Ka Tel का जो बदबू है वही पसंद आ जाता है, लेकिन मतलब ज़्यादातर आप बोल सकते हैं हंड्रेड परसेंट में से नाइन्टी नाइन परसेंट लोग जो है वो मिट्टी के तेल की सुगंध, सुगंध नहीं इसकी बदबू मतलब सूंघ कर ही और देखते के साथ ही नाक बहुत चढ़ा लेते हैं। तो option number D is the right answer, Mitti Ka Tel. वैसे कुछ लोगों को Mitti Ka Tel का सुगंध पसंद होता है, वैसे उसका सुगंध नहीं बल्कि बदबू होता है, दुर्गंध होता है। ओके, रॉकफेलर कौन था? तो वो अमेरिका का ताजिर था, यानी कि option number A is the right answer, ये भी आप लोगों को पता होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हजरत khawaza hasan nezami की पैदाइश कब हुई? तो आंसर में लिखा हुआ है देखिए जीम जवाब में, यानी कि दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर। सात नंबर क्वेश्चन की हजरत khawaza hasan nezami की पैदाइश कहाँ हुई? तो निज़ामी, इनके नाम से ही क्लियर है, मैं आप लोगों को बताई थी, चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई थी कि इनके नाम में ही छुपा हुआ है इनके पैदाइश की जगह का नाम। निज़ामी से याद रखना है निज़ामुद्दीन औलिया, यानी कि option number A is the right answer. हज़रत निज़ाम khawaza hasan nezami की पैदाइश जो है ना वो बस्ती निज़ामुद्दीन औलिया में हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सारा क्वेश्चन आप लोग का एकदम हलवा लग रहा होगा, चैप्टर पढ़े होंगे तो, तो आप लोग फटाफट आंसर बताते चलिएगा मेरा आंसर बताने से पहले। क्वेश्चन नंबर एट है कि khawaza hasan nezami के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का नाम था सैयद आशिक अली निज़ामी, ऑप्शन नंबर अलिफ, it means A is the right answer. अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है कि khawaza hasan nezami के वालिदा का नाम क्या था, यानी कि माँ का नाम बताना है। सैयदा चहेती बेगम, डायरेक्ट दिख जा रहा है, option number B is the right answer. दस नंबर सवाल कि khawaza hasan nezami का नाम वालिदीन ने क्या रखा? khawaza hasan nezami का नाम उनके माता पिता यानी कि वालिदीन ने मिलकर क्या रखा था? तो वो रखे थे कासिम अली। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, हर एक चीज़ मतलब जितना भी पढ़ा चुकी हूँ ऑल टोटल क्वेश्चन पूछा जा रहा है यहाँ पर। khawaza hasan nezami का इंतकाल कब हुआ? उनका इंतकाल हो गया था इकतीस जुलाई उन्नीस सौ पचपन, और ये अपने मतलब मौत से पचास साल पहले ही अपनी कब्र तैयार करवा लिए थे, और पचास में पाँच जोड़ देंगे यानी कि पचपन में इनकी मौत हो गई थी। इस तरह आप लोग याद रखने का ट्रिक भी मैं आप लोगों को बताई थी। I hope आप लोगों को याद होगा सब कुछ चैप्टर जो पढ़ाई हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि khawaza hasan nezami कहाँ दफन हुए? तो वो बस्ती निज़ामुद्दीन औलिया में ही दफन हुए थे। Option number A is the right answer. तेरह नंबर सवाल कि khawaza hasan nezami ने कितने दिनों क़िब्ल अपनी कब्र कब्रिस्तान तैयार करा ली थी, यानी कि कितने साल पहले? तो वो पचास साल पहले ही अपना कब्र तैयार करवा लिए थे। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की सवाना उम्री किस नाम से तरतीब दी? तो वो था निज़ामी बंसुरी ना, हाँ, option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, रॉकफेलर दौलतमंद कैसे बना? तो रॉकफेलर जो है ना वो दौलतमंद बना था मिट्टी के तेल का तजारत करते करने की वजह से, तो अलिफ ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। तो यहाँ पर हो गया आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। ठीक है, सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है very short type question, it means मुख्तसर तरीन सवालात, उसके साथ आंसर भी लिखा हुआ है। आग, हवा, पानी और खाक में सबसे कमतर किसको समझा जाता है? वो है मिट्टी को, इस आ, मतलब खाक को। मिट्टी के साथ दुनिया क्या क्या सलूक करती है? तो पाँव से रौंदती है पूरी दुनिया, जितने भी लोग हैं। ये दोबारा क्वेश्चन पूछ दिया है और इस ये जो है ना रिटर्न इसलिए पूछा है क्योंकि कभी कभी एक नंबर वाला क्वेश्चन जो होता है ना उसको रिटर्न में भी पूछ देता है दो नंबर में, तो ये याद रखना ज़रूरी होता है। चंबेली और मोतिया के तेल से भी अहम Mitti Ka Tel है, कैसे? क्योंकि इसके दम से दुनिया में उजाला होता है और मिट्टी के तेल की वजह से जितने भी मोटर गाड़ियाँ वगैरह हैं वो चलती रहती हैं। Mitti Ka Tel देखकर लोग नाक भौं क्यों चढ़ा लेते हैं? बदबू की वजह से। Mitti Ka Tel तमाम तेलों से क्यों बढ़ चढ़कर है? ज़रूरत ज़रूरत और अफादियत के लिहाज से। Mitti Ka Tel बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है, कैसे? अपनी सुलह की पॉलिसी की वजह से। तो ये याद रखना है आंसर। अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर क्यों तरस आता है? ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है आप लोगों के एग्जाम में। मस्ट वीवीआई इसको समझते हुए इसका आंसर ज़रा देखिए किस तरह आंसर लिखा हुआ है। मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर इसलिए तरस आता है कि अल्लाह ताला ने दुनिया में चार बुनियादी अनासुर पैदा किए हैं, आग, हवा, पानी और मिट्टी। ये चार अनासुर, चार तत्व है। ये मैं आप लोगों को ये भी ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, बताई थी कि चार तत्व है इस दुनिया में, आग, हवा, पानी और मिट्टी। इन चारों में सबसे ज़्यादा हकीर मिट्टी ही है जो तमाम मखलूक़ात के पाँव तले रौंदी जाती है, पानी की मौज के साथ बह जाती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है, आग की तमाज़त और गर्मी के साथ जल जाती है, मगर फिर भी उफ तक नहीं करती है। इसकी बेचारगी और ज़िल्लत पर इसीलिए तरस आता है। तो आप लोगों को इस तरह आंसर लिख देना है। देखिए कितना आसान भाषा में, कितना सिंपल सा लफ्ज़ों का यूज़ करके आंसर लिख दिया गया है। बस आप लोग को इसी तरह आंसर लिख देना है अगर आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिट्टी की तह में कौन कौन से ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं? तो मिट्टी की तह में कुदरत ने ऐसे ऐसे नायाब ख़जाने छुपा रखे हैं जिसका कोई जवाब नहीं। इन ख़जानों को काम में लाकर इंसान एक मज़हब आदमी कहलाता है। तरह तरह के मादनियात जैसे सोना, चांदी, हीरे, मोती और जवाहरात वगैरह मिट्टी के अंदर ही होते हैं। अगर यह मादनियात ना होते तो, मतलब ये सारे ख़जाने ना होते तो इंसान जानवरों जैसे जानवरों जैसी ज़िंदगी बसर करता।
खैर और चीज़ों को तो छोड़िए, मिट्टी के बाज़ टुकड़ों के तह में एक किस्म का चिकना बदबूदार पानी होता है जिसको लोग Mitti Ka Tel कहते हैं। निस्बतन यह दूसरे तमाम कुदरती ख़जानों से ज़्यादा मुफीद है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि मिट्टी के तह में तो कुदरत ने ढेर सारे ख़जाने छुपा कर रखे हैं, हीरे, चांदी, सोने, जेवरात वगैरह, लेकिन इन सबको खैर हटाइए, इस मिट्टी के तह में एक चिकना बदबूदार पानी, एक ख़ास तौर का पानी मिलेगा जो कि चिकना बदबूदार होता है, जिसको लोग आमतौर पर कहते हैं Mitti Ka Tel। तो ये Mitti Ka Tel जो है ना, मतलब जितने भी कुदरती ख़जाने हैं उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसका सभी लोग यूज़ करते हैं और इसी के दम से पूरी दुनिया में उला-, उज-, उजाला रहता है और तमाम मोटर गाड़ियाँ जो है ना इसी के दम पर चलती हैं। तो ये इम्पोर्टेंट है। तो ये सारा लंबा चौड़ा आप लोग को लिख देना है आंसर। आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन है कि Mitti Ka Tel इंसान का शरीक गम कैसे है। ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ, पढ़ा भी चुकी हूँ। Mitti Ka Tel इंसान का शरीक गम कैसे है, यानी कि इंसान के गम में कैसे शरीक हो जाता है Mitti Ka Tel। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है, Mitti Ka Tel इंसान का शरीक गम इस तरह है कि वह आवाम के हर तबके की मदद और रहनुमाई करता है। जैसे वह गरीब तलबा को अपनी रोशनी में सबक याद कराता है, बूढ़ों को ठोकरों से बचाता है। इसी तेल की रोशनी चोर को चोरी करने में मदद करती है और चोर पकड़ने में पुलिस की भी मदद करती है। जुदाई की रात में जब आशिकों का कोई मुअन्नस व गमख्वार नहीं रहता है तो Mitti Ka Tel अपने वजूद को जलाकर इंसान का शरीक का गम हो जाता है। देखिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी ये पढ़ा चुकी हूँ और हर एक चीज़ आप लोगों को पता होगा। मैं आप लोगों को बताई भी थी कि ये मिट्टी की तेल की रोशनी में ही जितने भी गरीब तलबा हैं यानी कि गरीब छात्र छात्राएँ हैं वो अपने इसी मिट्टी के तेल की रोशनी में सबक याद करते हैं, होमवर्क वगैरह बनाते हैं। इसी तेल की रोशनी में बूढ़े लोग जो है ना ठोकरों से बचते हैं, इसी तेल की रोशनी में चोर चोरी करता है और पुलिस जो है ना चोर को पकड़ती है। और जब इंसान की जुदाई की रात होती है यानी कि जब इंसान का ब्रेकअप हो गया रहता है तो अपने अंधेरे कमरे में चुपचाप गम में डूबा हुआ रहता है, बैठे रहता है, तो और कोई नहीं Mitti Ka Tel ही जल जल कर वजूद ख़त्म करता है अपना और इंसान के गम में शरीक होता है। तो कुछ इस तरह से Mitti Ka Tel जो है ना इंसान का शरीक गम बन जाता है। ठीक है, ये हो गया आप लोग का आंसर। आगे बढ़ते हैं, रॉकफेलर कौन था और वह दौलतमंद कैसे बना, आप लोग को बताना है। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। रॉकफेलर जो है ना, मैं आप लोग को बताई हूँ, अमेरिका का एक ताजिर था यानी कि बिजनेसमैन था। वह मिट्टी की तेल की तजारत करता था, बिजनेस करता था। उसने इब्तदा में बहुत मामूली सरमाया से तेल की तजारत शुरू की और रफ्ता रफ्ता तरक्की करते करते बहुत दौलत कमाया और एक वक्त ऐसा भी आया कि उसका शुमार दुनिया के चंद अहम और बड़े सरमायादारों में होने लगा। इस तरह जो है ना धीरे धीरे रॉकफेलर, जो अमेरिका का रॉकफेलर था, वो मिट्टी के तेल का तजारत करते करते रफ्ता रफ्ता यानी कि धीरे धीरे बहुत बड़ा एक तरह से दौलतमंद बन गया। तो इस तरह आप लोग का आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि अल्लाह मियाँ ने Mitti Ka Tel में क्या क्या खूबियाँ रखी है, सियाक व सबाक के हवाले से बताइए। ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, पाँच नंबर का पूछा जा सकता है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि अल्लाह ताला ने जब कायनात को पैदा किया तो उसके निज़ाम को बखूबी चलाने के लिए चंद मजबूत बुनियादें फ़राहम की हैं। इन बुनियादों के तहत बहुत सी चीज़ों को पैदा किया है और इस दुनिया में खुदा की कोई भी तख्लीक बेमकसद नहीं है। तमाम तख्लीक़ात के पीछे कोई ना कोई मकसद छुपा हुआ है, इसलिए खुदा की किसी भी तख्लीक को ज़लील या हकीर नहीं समझा जा सकता है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात में, इस पूरी दुनिया में किसी भी चीज़ को बनाया है ना, किसी भी चीज़ को पैदा किया है, तो उसका उसका ना उसका कोई ना कोई मकसद है। बेमकसद का कोई भी चीज़ इस दुनिया में खुदा ने पैदा ही नहीं किया, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है यहाँ पर कि तमाम तख्लीक़ात के पीछे, मतलब जिन भी चीज़ों को खुदा ने बनाया है, पैदा किया है, उसके पीछे कोई ना कोई मकसद है, ठीक है, उसके पीछे कोई ना कोई मकसद छुपा हुआ है। इसलिए खुदा के किसी भी तख्लीक को, खुदा के बनाई हुई किसी भी चीज़ को हम लोग हकीर व ज़लील नहीं समझ सकते हैं। किसी ना किसी, मतलब इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें उसका कोई ना कोई यूज़ है। बेजान तख्लीक़ात में चार अंसुर नहायत अहम है, मिट्टी, आग, हवा और पानी। ये चार अंसुर है जो कि इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि इनमें बज़ाहिर सबसे बेहकीकत मिट-, बेहकीकत मिट्टी है, मतलब सबसे ज़्यादा हकीर व ज़लील मिट्टी को ही समझी जाती है, जो तमाम मखलूक़ात के पाँव तले रौंदी जाती है, यहाँ तक कि यह हवा के बहाव के साथ उड़ जाती है और पानी के बहाव के साथ बह जाती है, आग की गर्मी से जल जाती है, मगर फिर भी उफ़ तक नहीं करती। ये आप लोग को पता होगा। लंबा चौड़ा आंसर है तो टोटल मैं आप लोगों को नहीं पढ़ूँगी, आप लोग देख लीजिए इसका। वैसे तो पढ़ूँगी तो थोड़ा लॉन्ग वीडियो शूट हो जाएगा, बट कोई दिक्कत नहीं है। इसी बेहकीकत मिट्टी के नीचे कुदरत के बड़े नायाब और कीमती ख़जाने दबे हुए हैं, जिनको इस्तेमाल करके इंसान अपने मज़हब मखलूक होने का दावा करता है। इस तरह लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिख देना है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा सवाल कि बिजली की रोशनी आने के बाद भी Mitti Ka Tel की अहमियत किस तरह बाकी है, बताइए। अभी तो बिजली की रोशनी आ गई है, चारों तरफ लाइटिंग शाइटिंग की व्यवस्था है, तो अभी तो ज़्यादातर मिट्टी का यूज़ नहीं, मिट्टी के तेल का यूज़ नहीं हो रहा है, तो फिर भी मिट्टी के तेल की अहमियत किस तरह बाकी है आप लोग को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि बिजली की रोशनी साइंस की अहम तरीन ईजादों में से एक है, बल्कि मज़हब दुनिया की तामीर और इंसानी मुअय्यार हयात को बुलंद करने में बिजली की रोशनी ने अहम किरदार अदा किया है। यहाँ तक कि गैस और बिजली की रोशनी ने अब मिट्टी के तेल को भी मात करना शुरू कर दिया है। फिर भी मिट्टी के तेल का आलमगीर असर और अफादियत अभी भी बाकी है। मुतवस्सित तबके के लोग और अदना तबके और आप बोल सकते हैं गुरबा व मसाकिन, तमाम लोग जो आलमी आबादी के अक्सर हिस्से में मिट्टी के तेल के अलावा और कुछ नहीं जला सकते हैं। देहात और गांव के गरीब बच्चे जो गांव के सरकारी स्कूलों में तालीम हासिल करते हैं वह मिट्टी की तेल की रोशनी में ही अपना इसबाक याद करते हैं, वो अपना सबक याद करते थे, याद करते हैं अभी भी। मतलब बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जहाँ पर मतलब कम्प्लीटली बिजली की व्यवस्था नहीं पहुँच चुकी है, तो वहाँ पर लालटेन वगैरह जलाया जाता है, ठीक है, बिजली बिजली का रोशनी वहाँ पर नहीं पहुँच पाता है, तो मिट्टी के तेल की रोशनी में ही अभी भी बच्चे जो है ना, गरीब बच्चे, वो सबक याद करते हैं, अपना होमवर्क याद करते हैं, पढ़ाई वगैरह करते हैं। ये आप लोग को लंबा चौड़ा आंसर लिख देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा सवाल है कि दुनिया के चार अनासुर में मिट्टी का मर्तबा किस तरह बुलंद है, बताइए। दुनिया के चार जो तत्व है, आग, हवा, पानी और मिट्टी, इसमें मिट्टी का मर्तबा किस तरह बुलंद है, बताइए। तो देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर जवाब में कि दुनिया में निज़ाम हयात को बखूबी चलाने के लिए अल्लाह ताला ने चार अनासुर पैदा किए हैं, वह यह है मिट्टी, हवा, आग और पानी। यह चारों अनासुर हयात इंसानी के लिए नहायत मुफीद भी है और ज़रूरी भी है। इन अनासुर के वजूद के बग़ैर ज़मीन पर हयात का वजूद मुमकिन नहीं है। अपनी अपनी अफादियत के लिहाज से यह चारों अनासुर इंसानी ज़िंदगी के लिए नहायत अहम है, लेकिन अपने चंद मखसूस और इम्तियाज़ी औसाफ़ के वजह से मिट्टी का मर्तबा इन चारों अनासुर में सबसे बुलंद है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि इन चारों अनासुर में से मिट्टी का जो मर्तबा है वो बुलंद है, सबसे ऊंचा है, इसलिए कि हवा, आग और पानी बेशक हयात इंसान के लिए नहायत मुफीद है, लेकिन मिट्टी की अफादियत इन तीनों की बनिस्बत बहुत ही ज़्यादा है। मिट्टी की अहमियत, अफादियत और मर्तबा का तज़किरा करते हुए मज़मून के मुसन्निफ़ khawaza hasan nezami फरमाते हैं कि चारों अनासुर आग, हवा, पानी और मिट्टी में ही सबसे ज़्यादा बेहकीकत और नाचीज़ है, मतलब मिट्टी को बोला गया है, जिसको ज़मीन की तमाम मखलूक़ात शब व रोज़ रौंदती रहती है, यहाँ तक कि यह मिट्टी पानी के मौजूद के साथ मौजों के साथ भी बह जाती है और हवा के एक झोंके के साथ उड़ जाती है और आग की गर्मी से जल जाती है, मगर उफ तक नहीं करती है। बज़ाहिर देखने में इसकी बेचारगी और ज़िल्लत पर तरस आता है, लेकिन ख़ुद मिट्टी से अगर यह सवाल कर दिया जाए तो वह खुदा का लाख लाख शुक्रिया अदा करती है, करते हुए यही कहेगी कि अल्लाह ताला ने मेरी शान सबसे बड़ी और निराली बनाई। खुदा ने हर चीज़ का ख़मीर मेरे ही वजूद से तैयार किया है। जितने भी इस दुनिया में चीज़ें हैं वो हर चीज़ मिट्टी से ही तैयार होती है। ख़ासकर इंसान जो अपने अशरफुल मखलूक़ात होने पर फ़ख्र करता है, मुझी से पैदा होता है और मरने के बाद भी मेरे पेट में आकर मेरी पनाह में सो जाता है। इससे साबित होता है कि चारों अनासुर में मिट्टी का मर्तबा सबसे बड़ा और अहम है। तो इस तरह जो है ना मिट्टी की आप बोल सकते हैं उसका अहमियत बताया गया है कि मिट्टी की चारों तत्वों में से सबसे ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि हर चीज़ का ख़मीर मिट्टी से ही होता है। यहाँ तक कि इंसान जो मिट्टी से बनता है मिट्टी पर ही रहता है और आखिर में वो मिट्टी में दफन हो जाता है।
ठीक है, तो इस तरह आप लोग को अहमियत बता देना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Mitti Ka Tel की रोशनी में पीर व जवान, पारसा और बदउनवान लोग कौन कौन से काम अंजाम देते हैं, बताइए। ये आप लोगों को बताना है। तो मजमून Mitti Ka Tel में मजमून निगार मिट्टी के तेल की अहमियत और अफादियत साबित करने के लिए ज़मूनी तौर पर कई छोटे वाक़यात पेश किए हैं। वो यह बताना चाहते हैं कि भले ही आज बिजली आ गई है, लेकिन दुनिया के ज़्यादातर लोग इसी मिट्टी के तेल के सहारे अपनी रातों को उजाला करते हैं और तेल की रोशनी में रात के सारे कामों को निपटाते हैं। Mitti Ka Tel हकीकत के लिहाज से तो एक गंदा और सड़ा हुआ पानी है, लेकिन अहमियत और अफादियत के लिहाज से यह तमाम तेलों से बढ़कर है। आजकल सारी दुनिया में जहां बिजली की रोशनी नहीं है, वहां मिट्टी की तेल की वजह से ही उजाला है। अगर एक तरफ गैस और बिजली की रोशनी ने मिट्टी के तेल को मात देना शुरू कर दिया है, ताहम इसकी आलमगीर अफादियत अभी भी बाकी है। दरमियानी और अदना तबके के लोग जो अभी भी आलमी पैमाने पर कसीर तादाद में पाए जाते हैं, वो मिट्टी के तेल की सिवा कुछ नहीं जला सकते हैं। तो आप बोल सकते हैं, इतना लंबा चौड़ा आंसर लिख सकते हैं, अगर पढ़ूंगी तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मजमून निगार मिट्टी के तेल के किन किन औसाफ का कायल है, ये आप लोगों को बताना है। एकदम हलवा क्वेश्चन है ये भी। देखिए, Mitti Ka Tel khawaza hasan nezami का एक मशहूर मजमून है, जिसमें मजमून निगार ने मिट्टी के तेल को अपने बहस का मौजू बनाया है। देखिए, ये पाँच नंबर वाला क्वेश्चन है, तो थोड़ा आप लोग लंबा लिखेंगे तो फुल मार्क्स मिलेगा। ध्यान रहे, पाँच नंबर वाला थोड़ा लंबा करके लिख दिया जाता है ताकि टोटल फुल मार्क्स मिल जाए, टोटल पाँच नंबर का पाँच नंबर मिल जाए, ये ध्यान में रखना है। तो मिट्टी के तेल के किन किन औसाफ का कायल है, ये आप लोग को बताना है। तो जवाब में तो देखिए मैं पढ़ दे रही हूँ। चुनांचे khawaza hasan nezami कहते हैं कि लोग भले ही मिट्टी के तेल को हकीर और बेवक़ात समझते हैं, लेकिन इस हकारत के बावजूद लोग इसी के दम से अपनी ज़िंदगी में रोशनी पाते हैं। मिट्टी के तेल के औसाफ और अफादियत इस कदर है कि चंबेली और मोतिया के तेल की खुशबू भी इसका मुकाबला नहीं कर सकते। बिल्कुल सही बात है, मिट्टी के तेल की इतनी ज़्यादा आप बोल सकते हैं अहमियत है, इतना ज़्यादा औसाफ है, इतना ज़्यादा अफादियत है कि इसका मुकाबला जो है चंबेली और मोतिया का तेल भी नहीं कर सकता है। ठीक है, मिट्टी के तेल की सबसे बड़ी सिफत यह है कि यह अपनी अफादियत बांटने में भले बुरे का कोई तमीज़ नहीं करती, बल्कि मुआशरे के हर तबके, नेक व बद, अमीर गरीब, बूढ़े जवान और मर्द औरत, सबों के लिए मुफीद है। मतलब Mitti Ka Tel की सबसे बड़ी खूबी, सबसे बड़ी विशेषता ये है कि Mitti Ka Tel वो अपना मतलब मिट्टी के तेल अपनी रोशनी देने से उसको मतलब है, एकदम बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है।
वो भले बुरे का कोई तमीज़ नहीं करती। उसकी मतलब मिट्टी के तेल की रोशनी में कौन क्या कर रहा है, नेक काम हो रहा है कि बद बुरा काम हो रहा है, उसकी तेल की रोशनी से अमीर फ़ायदा उठा रहा है कि गरीब फ़ायदा उठा रहा है, इससे उसको कोई मतलब नहीं है। मतलब मिट्टी का तेल जो है वो हर तबके की मदद करता है, सभी लोगों की मदद करता है, नेक व बद, अमीर गरीब, बूढ़े जवान, मर्द औरत, सभी लोगों की मदद करता है, अपनी रोशनी फराहम करता है और सभी लोग जो है ना इसकी रोशनी में अपना काम निकालते हैं। तो इस तरह आप बोल सकते हैं ये सारे जो है सिफत है, मतलब मिट्टी के तेल की विशेषताएं हैं, क्वालिटी है, वही तो बताना है और साफ बताना है, मतलब सिफत विशेषताएं बतानी है मिट्टी के तेल की। और ये लंबा चौड़ा आप लोग बोल सकते हैं आंसर लिखा गया है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स कि दर्ज ज़ैल इबारत की तशरीह सियाक़ व सबाक़ के हवाले से कीजिए। देखिए ये इस बार क्वेश्चन पूछ दिया था, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, दो तीन बार पूछा गया है। यहाँ पर दर्ज ज़ैल इबारत की तशरीह सियाक़ व सबाक़ के हवाले से कीजिए। सियाक़ व सबाक़ के हवाले से करना है, मतलब आगे पीछे की बातों को जोड़ जाड़ कर तशरीह किया जाता है ना। ये आप लोगों को दे दिया है एक इक़्तिबास, इसको कहते हैं चैप्टर का ही जो मिट्टी का तेल नाम का चैप्टर है उसी का ये टुकड़ा दे दिया गया है, उसी चैप्टर में से ये दो चार तीन लाइन का उठा दिया गया है ना, तो इसको बोलते हैं इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा। अब आप लोग को इस टुकड़े को पढ़कर ये देखना है कि चैप्टर ये टुकड़ा जो है ना कौन से चैप्टर से उठाया गया है, और उसके बाद से इसमें जो भी बातें बताई गई हैं उसको ध्यान में रखते हुए फिर चैप्टर में क्या बताया गया इसके आगे पीछे को बातों को जोड़कर आप लोगों को लंबा चौड़ा तशरीह कर देना है। तो उसी को कहते हैं हम लोग सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह करना। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। ये इक़्तिबास है कि क्या तुझ में इतनी ताकत नहीं कि खुदा के नाफरमान इंसान को अपनी आतिशी तमाचे से ख़बरदार कर दे? बेशक तुझ में सब ताकतें खुदा ने रखी है, मगर तू अच्छी ताकतों को काम में लाता है जिससे किसी को तकलीफ़ या किसी की दिल आज़ारी ना हो। ये है आप लोगों का इक़्तिबास और ये आप लोगों को पता चल ही गया होगा ये कौन से चैप्टर से उठाया गया है, मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर से उठाया गया है। और अब इसका तशरीह करना है, मतलब इसके आगे की और पीछे की जो भी बातें बताई गई है उसको जोड़ जाड़ कर लंबा चौड़ा आप लोग को तशरीह कर देना है। तो चलिए इसका जवाब देखते हैं। देखिए यहाँ से जवाब स्टार्ट है कि पेश नज़र इक़्तिबास khawaza hasan nezami के मज़मून मिट्टी का तेल से माखूज़ है। यह इक़्तिबास मज़मून के आखिरी हिस्से से लिया गया है। इस इक़्तिबास में khawaza hasan nezami ने वाज़ाना अंदाज़ इख्तियार किया है। यह उनके मज़ामीन और तहरीरों का ख़ास अंदाज़ है जिसमें वह बात में बात पैदा करके तबलीग व इस्लाह का कोई ना कोई पहलू तलाश कर लेते हैं। चुनांचा मिट्टी के तेल को मुखातिब करते हुए फरमाते हैं कि तू इतना बेगर्ज और बेताल्लुक़ क्यों है? तेरी रोशनी में ख्वाह शराब नोशी हो या इबादत हो, तुझे सिर्फ रोशनी देने से काम है। क्या तू लोगों को गुनाह करने से रोक नहीं सकता? या अगर ऐसा नहीं कर सकते हो तो इतना तो कर ही सकते हो कि नाफरमान और गुनाहगार इंसानों को अपनी आतिशी तमाचे से कम अज़ कम ख़बरदार तो कर दे। बेशक खुदा ने तुम्हें इतनी ताकत तो ज़रूर दी है, लेकिन किसी को नुकसान पहुंचाना तेरी फितरत में नहीं है।
तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो इक्तबास है मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ, ये जो इक्तबास है,
तो इस इक़्तिबास को पढ़कर आप लोगों को पता चल गया होगा, कुछ ना कुछ तो अनुभव मिला होगा कि आखिर इस इक़्तिबास में बताया क्या जा रहा है, क्या कहने की कोशिश की गई है। उसके बाद आप लोग चैप्टर तो पढ़े ही होंगे, तो आगे पीछे की बातों को जोड़ जाड़ कर वही लिख देना है और वही यहाँ पर लंबा चौड़ा तशरीह किया गया है। देखिए इस इक़्तिबास को पढ़कर आप लोग को क्या पता चला, इसमें यही बताया जा रहा है ना कि मिट्टी के तेल के बारे में बोला जा रहा है। khawaza hasan nezami बोल रहे हैं कि मिट्टी के तेल में क्या इतनी ताकत नहीं कि वो खुदा के नाफरमान इंसान को अपनी आतिशी तमाचे से खबरदार कर सके। मिट्टी के तेल की रोशनी में अगर कोई गलत काम हो रहा है, कोई बंदा गुनाह कर रहा है, तो क्या मिट्टी के तेल में इतनी ताकत नहीं कि वो गलत काम को रोक सके? अगर इतनी भी ताकत नहीं है तो क्या मिट्टी का तेल इतना नहीं कर सकता कि वो खुदा के नाफरमान इंसान को अपनी आतिशी तमाचे से खबरदार कर सके? बेशक ये सभी ताकतें जो है ना मिट्टी के तेल में है, खुदा ने रखी है, लेकिन मिट्टी का तेल जो है ना अपनी अच्छी ताकतों को काम में लाता है जिससे किसी को तकलीफ़ ना हो और किसी की दिल आज़ारी ना हो, किसी को नुकसान ना पहुँचे। अगर मिट्टी का तेल चाहे तो जो उसकी रोशनी में गलत काम हो रहा है उसको एक झटके में ख़त्म कर सकता है, तबाह व बर्बाद कर सकता है। इतना ज़्यादा आग फैला सकता है कि पूरी दुनिया जो है ना तबाह व बर्बाद हो सकती है। लेकिन मिट्टी का तेल अपनी अच्छी ताकतों को, मतलब बुरी का बुरी ताकतों को छोड़ अपनी अच्छी ताकतों को अपनाता है जिससे किसी की तकलीफ़ ना हो। और यही सुलह की पॉलिसी हर इंसान को भी अपनाना चाहिए। यही सुलह की पॉलिसी अगर इंसान भी अपना ले तो दुनिया में अमन और शांति पैदा हो सकती है, क्योंकि इंसान में अच्छी और बुरी दोनों ताकतें ताकतें होती है, लेकिन इंसान क्या करता है, अपनी अच्छी ताकतों को छोड़ बुरी ताकतों को अपनाता है, जिससे खुद को तकलीफ़ देता है और दूसरों को भी तकलीफ़ पहुंचाता है। तो इस तरह इंसान को भी होना चाहिए कि वो अपनी बुरी ताकतों को छोड़ अच्छी ताकतों को अपनाए, जिससे किसी को तकलीफ़ ना हो और दुनिया में अमन और शांति पैदा रहे। तो यही चीज़ जो है, जो अभी मैं आप लोग को बताई लंबा चौड़ा, इसको आप लोग अपने हिसाब से भी चाहे तो लिख सकते हैं। देखिए कितना मतलब लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं, बोल सकते, मैं आप लोग को बोल दी, इतना लंबा चौड़ा बोल दी तो आप लोग लिख भी सकते हैं, बस लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। और वही बात यहाँ पर लंबा चौड़ा लिखा गया है। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। अब यहाँ से आप लोग का कवायद यानी कि उर्दू ग्रामर का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, ग्रामर सेक्शन, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला सवाल कि दर्ज ज़ैल अल्फाज के अजदाद बनाइए। अजदाद जो है ना ये जमा यानी कि प्लूरल प्लूरल वर्ड है, बहुवचन, इसका एक वचन सिंगुलर होता है ज़िद। ज़िद का मतलब होता है विपरीतार्थक शब्द यानी कि अपोजिट वर्ड, उल्टा अर्थ रखने वाले शब्द को कहते हैं ज़िद, या फिर आप बोल सकते हैं अजदाद, ठीक है। अजदाद क्या है, जमा है, प्लूरल है। तो अल्फाज से अजदाद बनाना है, यानी कि यहाँ पर कुछ अल्फाज दिए गए हैं और इसका विपरीतार्थक उल्टा शब्द बनाना है, विपरीतार्थक अपोजिट वर्ड बता, बताना है। तो देखिए पहला शब्द है बेकार। बेकार का अजदाद यानी कि उल्टा क्या होगा, बाकार। बदबू का उल्टा खुशबू, मालिक का उल्टा नौकर, जिल्लत का इज्जत, खूबसूरत का बदसूरत, रोशनी का तारीकी। आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज से वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए, यानी कि दर्ज ज़ैल निम्नलिखित ये कुछ अल्फाज दिए गए हैं और इन अल्फाज से क्या करना है, वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाना है। यानी कि ये अल्फाज जो है ना इसमें कुछ वाहिद हैं यानी कि सिंगुलर है, एक वचन, तो इनसे क्या करना है, बहुवचन बनाना है। और कुछ ऐसे भी शब्द है इसमें जो बहुवचन ऑलरेडी पहले से हैं और उनको वाहिद यानी कि एक वचन बनाना है। वाहिद का मतलब होता है एक वचन, सिंगुलर, और उसके बाद से जमा का होता है, जमा को हिंदी में कहते हैं बहुवचन यानी कि प्लूरल। तो देखिए यहाँ पर मखलूक़ात है, मखलूक़ात एक जमा लफ्ज़ है, it means plural, plural word है, तो इसका सिंगुलर क्या हो जाएगा, मखलूक। मखलूक का प्लूरल यानी कि जमा होता है मखलूक़ात। मुल्क ये वाहिद है यानी कि सिंगुलर वर्ड है, इसका प्लूरल हो जाएगा ममालिक। तकलीफ़ का तकालीफ़। सबक है ये सिंगुलर है, इसका जमा क्या हो जाएगा यानी कि प्लूरल असबाक हो जाएगा। ताल्लुकात ये जमा है यानी कि प्लूरल है, इसका सिंगुलर हो जाएगा ताल्लुक। अमाल जो है ना ये है जमा और इसका वाहिद हो जाएगा यानी कि सिंगुलर हो जाएगा अमल। तो ये हो गया आंसर।
अब देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन पूछा है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज से जुमले बनाकर जिनसियत ज़ाहिर करें, यानी कि निम्नलिखित ये जो अल्फाज दिया गया है, शब्द दिया गया है, इसका जुमले में यूज़ करना है यानी कि सेंटेंस में लिखना है, मतलब जुमले बनाकर सेंटेंस बनाकर जिनसियत ज़ाहिर करना है, जिन्स बता देना है कि लफ्ज़ मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, जेंडर बता देना है, लिंग बता देना है। तो चलिए इसका जवाब देख लेते हैं। सबसे पहला शब्द है लफ्ज़ खुशबू। तो खुशबू बताइए ये स्त्रीलिंग है यानी कि मुअन्नस है कि मुज़क्कर है यानी कि पुल्लिंग है। तो देखिए मुअन्नस को कहते हैं हिंदी में स्त्रीलिंग और मुज़क्कर को कहते हैं पुल्लिंग। तो खुशबू जो है ना ये एक मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग शब्द है, इसको जुमले में इस्तेमाल कर दिया गया यानी कि सेंटेंस में यूज़ करके बताना है। तो देखिए जुमले बना दिया गया है खुशबू का, इत्र की खुशबू अच्छी है। ऐसे थोड़ा ना होता है कि इत्र की खुशबू अच्छा है, नहीं, इत्र की खुशबू अच्छी है यानी कि खुशबू क्या है, मुअन्नस स्त्रीलिंग है। शराब, शराब भी मुअन्नस है, यह शराब पुरानी है। देखिए जुमले में यूज़ कर दिया गया है, जुमला बना दिया गया है, यह शराब पुरानी है। ऐसा आप लोग सुने हैं यह शराब पुराना है, नहीं पुरानी है, यानी कि शराब क्या है, मुअन्नस। तेल मुअन्नस नहीं है, यह मुज़क्कर है, Mitti Ka Tel गिरा है, ठीक है। खाक भी क्या है, मुअन्नस है, हिंदुस्तान की खाक ज़रख़ेज़ है, ठीक है। मखलूक ये भी मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है, हम सब खुदा की मखलूक है। असर, असर ये मुज़क्कर है यानी कि पुल्लिंग है, मेरी बात का तुम पर कोई असर नहीं पड़ा है।
तो ये था ट्वेल्थ क्लास के Urdu का चैप्टर नंबर 2 Mitti Ka Tel नाम के चैप्टर का फुल सॉल्यूशन। Objective और Subjective हर एक चीज़ सारा क्वेश्चन मैं कंप्लीट करा दी। आई होप आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आया होगा और कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी तो आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो सारे Objective Subjective का आंसर आप लोग खुद से दे पाए होंगे आई होप।
ठीक है, अब इसका जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें मैं आप लोगों को चैप्टर नंबर थ्री पढ़ाऊंगी, तो चैप्टर नंबर थ्री के लिए तैयार रहिएगा। आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए हैं, लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दें, लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।